हलो नमस्कार साथियों स्वागत करता हूँ आपका अपने यूटूब चैनल अवतार इस्टडी सेवन जीरो फाइफ फोर पर मैं विनोत प्रजापती आज के सेसन में हम चर्चा करने वाले हैं न्यूटन के सेकंड लॉक के बारे में हमने आपको न्यूटन के गति के दूसरे निजम के बारे में इसके पिछले वाले वीडियो में आपको उससे परिवाजित किया था आज हम उनके उदाहरणों और न्यूटन के दूसरे निजम के कुछ बिंदों के बारे में चर्चा करे जिसको हमने कल ही बता दिया था आपको P बराबर MV के फॉर्म में दूसरा बिंदू जो हमारा है वा कह रहा है रेखिये समवेक की SI unit क्या होती है किलोग्राम मीटर प्रती सेकंड क्या होती है रेखिये समवेक की SI unit किलोग्राम मीटर प्रती सेकंड होती है बहुत ही महत्पूर् कि रेखी समवेग की जो SI unit होती है वा क्या होती है तो आपको याद रखना है किलोग्राम, मीटर, प्रतिसेकंड इसका जो SI मातरक होता है होता है द्रब्यमान कैसी रासी है तो द्रब्यमान एक अधिस रासी है वेग आपसे पूछेगा कैसी रासी है तो वेग भी यहाँ एक सदिस रासी है आपको ध्याँ रखना होगा कि द्रब्यमान कैसी रासी है द्रब्यमान एक अधिस रासी है और वेग आपसे पूछेगा ज रेखिये सम्वेग की रासी कैसी है? दिख रहा है आपको कि रेखिये सम्वेग की जो रासी है वो क्या है? सदिस. आपको तीन रासियां याद करनी हैं. देखिये कि वेग कैसी रासी है? सदिस रासी है. वेग कैसी रासी है? सदिस रासी है. और द्रब्यमान कैसी रासी है? सदिसरासी है अगला बिन्दु देखे कि रेखी संवेग जो होगा रेखी संवेग संपर्पूट के लिए किसली उस्थ पर वह बल का योग सून्य होना चाहिए यह कई बार इन में पूछा जा चुका है एरफोर्स में पूछा था कि रेखी संवेग संरक्षण के लिए रेखिये समवेग सनरक्षन के लिए किस वस्त के बलों पर का उसका योग क्या होता है तो जो उसका वेग होता है वा सून्य होना चाहिए जब रेखिये समवेग सनरक्षन के लिए किसी वस्त पर उसके बलों का योग हो तो जो होगा उसका योग वो क्या होगा सून नहीं होगा अगले पॉइंट पर हम चर्चा करते हैं देखिए दोस्तों आप इस वीडियो को अच्छे से पूरी तरह ये वीडियो देखिए और इस वीडियो को पूरा कंप्लीट करके ही देखिए यदि आपने इसके पहले वर्ले वीडियो ना देखिए हों तो सबसे पहले आप जाहिए निूंटन First Law के बारे में पढ़िए फिर उसके बार निूंटन Second Law के बारे में पढ़िए उनकी परिभासित रूप से जो वीडियो बनाएगे हैं उनको देखिए उसके बाद आप इस पार्ट में आए तो जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा और आप अपने exams को clear करेंगे science के method से अगले हम देखते हैं चर्चा करते हैं आगे बिंदु पर तो देखे दोस्तों जो हमारा अगले बिंदु है वह क्या कह रहा है कि किसी वस्तु पर किसी वस्तु पर लगने वाले वह बल स्वरी वह बल समवेक दर के समानुपाती होते हैं क्या होते हैं किसी वस्त पर लगने व वह बल समवेगowski दर के समानुपाति होते हैं जिसे हम बाहरी बल के रूप में भी जानते हैं इसका मान होता है समानुपाते delta p upon p क्या होता है कि बाहरी बुआबर बाहबल बराबर क्या होता है समान उपाती होता है डेल्टा पी इजिक्वल ती यदि हम इस डेल्टा को निकाल दें तो बाहबल बाहबल इजिक्वल यदि हम डेल्टा को हटा कर बराबर का चिंद है यहाँ पर लगाएंगे तो यह क्या हो जाएगा के में परिवर्टित हो जाएगा जिससे ये क्या हो जाएगा delta के delta P upon T और वहीं हम के को हटा देंगे तो ये क्या भनेगा delta P upon T आपको ग्याद हो रहा होगा कि हमने पहले क्या किया कि बाहबल बराबर समानुपाती क्या बोल रहा है question बिंदु क्या कह रहा है कि किसी वज़त उपर लगने वाले वह बल सम्वेग दर के समानुपाती होते हैं तो कोई बाहरी बल है इसके समानुपाती है डेल्टा पी अपॉन्टी जब हम समानुपाती कच्चन लगाएंगे उसे कॉंस्टेंट करेंगे तो के कच्चन हैं वह एक कैसी रासी होगी तो वह एक सदिस रासी होगी ये भी ध्यार रखना है आपको कि जब कोई वस्तू पर लगने वाले वह बल जो समवेद दर के समानुपाती होते हैं तो उसमें लगा हुआ जो बाहरी बल होता है वह एक सदिस रासी का निर्मार करता है ये ध्यार रखन द्रब्मान को नियत कर दिया जाए मालीजिए बाहरी बल है आपके पास बाहरी बल है कोई बाहरी बल है और फार्मूला क्या है डेल्टा पी अपान डेल्टा पी अपान टी वही पर क्या कहे रहा है कि M को नियत कर दिया जाए द्रब्मान मतलब मास क्या है मास मास क्या बोलते जा तो डेल्टा हो जाएगा नियत करने पर M V अपान T का रूप धरन करेगा की नहीं मित्रों देखिए जब द्रब्दमान को नियत कर दिया जाए तो उसी फार्मले में डेल्टा P जो होगा वो P के अस्थान पर क्या होगा डेल्टा बाहर हो जाएगा और वहें पर M V अपान T का रूप धरन करेगा जिससे यहें उदाहरनार्थ को समझने में आपकी मदद करेगा अब देखिए अब यदि M कॉंस्टेंट हो M को हम कॉंस्टेंट कर दें देखिए दोस्तों ध्यान समझेगा यदि हम M को कॉंस्टेंट कर दें F is equal M into वेग परिवर्तन वेग परिवर् परिवर्तन वेग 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 परिवर्तन M है और into इसके पूरे अस्ठान पर क्या हम A लिख सकते हैं देखिए दोस्तों A लिख सकते हैं तो क्या फर्मुला बना Newton के सिकेंड ला का जो मुख का फर्मुला बनेगा तो क्या बनेगा f is equal m a क्या बनेगा f is equal m a कि कोई force हो कोई बल हो या बाहरी बल हो उसके द्रब्यमान और उसके तौरण का जो गुड़न फल होगा वो न्यूटन के second ला को दर्साएगा आपको समझ में आ चुका होगा कि f is equal m into वेग परिवर्तन बटे समय है तो वेग परिवर्तन बटे समय किसका सूत्र होता है तौरण का होता है तौरण को हम किस से मापते हैं तौरण को हम a से पतरशित करते हैं या acceleration जिससे जाना जाता है यदि a इसका पूरा मान होगा तो यह में कहलाएगा अगे बिंदु पर दोस्तों हम चर्चा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि इस सूत्र का निर्मान कैसे किया गया बिंदु को ध्यान से देखे और समझ ये एक जाम में ये भी पूछ लेता है चोटे जम से यूपी पुलिस है उसमें पूछा था ये कि बल एक कैसी रासी है तो बल यहाँ एक सदिस रासी है क्या है बल एक सदिस रासी है और बल का मात्रक तो सभी को पता होता है कि बल का मात्रक जो होता है वा निूटन होता है और बल का CGS पर दित में जो मात्रक होता है वा डाइन होता है बेहत इंपोर्टन है किसी कई लोगो को यह नहीं पता होता, उनको यही पता होता है कि बल का मात्रक जो होता है, वह न्यूटन होता है, लेकिन आप से एक्जाम जो होगा, वो थोड़ा कर देगा, थोड़ा वो घुमा देगा प्रशन को, और आप से पूश लेगा, कि बल का सीजियस पद्धित में मात्रक क्या होता है, तो डाइन होता है, एक मिनट वेट कीजिए, थोड़ा, आपका समय लेकने के लिए माफी चाहता हूँ, देखेए बिंद पर, अगला बिंद जो हमारा कह रहा है, कि एक न्यूटन, एक न्यूटन इस इक्वल कितना मान होता है, तो एक न्यूटन का मान एक किलोग्राम मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर होता है, यह लिखा ही है, आपको समझ में आ रहा होगा, कि एक न्यूटन इस इक्वल क्या होता है, एक किलोग्राम मीटर प्रती सेकं स्कोर होता है यही पर हम देखेंगे कि 1N 1N is equal कितने डाइन तो 1N is equal 10 गहात 5 डइन वो मचल डैन समझ लेना आपो ठीक है तो हमोँा जाद रखना होगा कि 1N बराबर कितने डाइन के बराबर होता है तो 1N बराबर 10 की घहात 5 डाइन के बराबर होता है और यहीं पर हम जानेंगे कि आवेग का फार्मूला क्या होता है बल इंटू समय या बल इंटू समय इसे हम विस्थापन के रूप में भी जानते हैं लेकिन नहीं जो या फार्मूला क्रियेट होगा वो आवेग इक्वल बल इंटू समय का ही रूप लेगा आगे देखिए जो दूतिय न्यूटन्स के दूसरे नियम के उदाहरन हैं वो समझेंगे कि गेंद पकड़ते समय खिलाडी अपने हाथों को पीछे की और खीच लेता है क्यों तो कारण क्या है यह लिखा हुआ है आप समझेगा उसके बाद हम आपको समझाएंगे ऐसे पड़ रहे हैं समझेगा कि पेजगत से आती हुई गेंद का समवेग अधिक होता है इसलिए उसे रोकने के लिए समवेग को सून तक काम करना होता है गेंद पकड़ते समय हाथ पीछे की और खीचने के कारण तो समवेग सून करने के लिए अधिक समय मिल जाता है और उसे चोट नहीं लगती क्या आपको समझ में आया क्या आपको या समझ में आया कि जो इसका उदाहरण और या करण समझाया गया है आपको समझ में आया तो आपके मुलियों में चोड भी लग सकती है और आपके अंगली टूड भी सकती है क्यों क्योंकि जो गेंद होती है उसका जो वेग होता है वह बहुत अधिक होता है लेकिन यदि आप धीरे धीरे उस अपने हाथ को पीछे की और ले जाएंगे उसका जो वेग होगा वेग ह समय लगेगा जिससे उसका वेग जो होगा वो कम हो जाएगा हो जाएगा और आप हाथ को पीछे से लेकर गेंद को आसानी से पकड़ सकते हैं जिससे आपके हाथ हो में चोट नहीं लगेगी होगा जब आप पीछे की और खीचेंगे तो जो समवेग होगा उसका सून्य हो जा तो यही हुझारार तो तो आपकी अपको पीछे दोहरा है जो इस दिया में पूछता है कि एक गेंदर को पकडडने के लिए हाग को पीछे की और ले जाना किसका उदाहरण है तो न्यूटन के सिकेंड लाका या समवेग के नियम का उदाहरण है समझेगा कि तेजगती से आती हुई कि इंद का समवेग अधिक होता है आपको पता है कि तेजगती से आई हुई कि इंद का वेग जो होगा वो अधिक होगा इसलिए उसे रोकने के लिए समवेग सूने तक कम करना होता है जब आप उसको समय देंगे आप हाथ पीछे की और ले जाएंगे तो उसका समवेग जो होगा वो सूने तक कम हो जाएगा तो आप जब गेंद पकड़ने के लिए हाथ को पीछे की और ले जाएंगे तो जो गेंध होगा उसका समवेक तो सून ने हो चुका होगा और वह आपकी हाथों में आसानी से आ जाएगा और उस गेंध हो और आपके हाथों के बीच का जो समय होगा वो भी अधिक मिल जाएगा जिसके करण आपको चोट नहीं लगेगी तो दोस्तों हम मिलते हैं आपको Newton's Second Law के दूसरे उताहरल को हम निश्टी वीडियो में बताएंगे और वहीं पर Newton's 3rd लाकी भी शुरुआत करेंगे सॉरी हम इसमें Newton's 3rd लाकी शुरुआत नहीं कर पाएं क्योंकि यह वीडियो ज्यादा बड़ा हो जाएगा और आपको पढ़ने में प्रॉब्लम्स क्रियेट होंगी तो हम इस वीडियो को जड़ा बड़ा नहीं बनाएंगे ज़दा से जड़ा यह 10 फ्लस मिनिट्स का होगा जिस से आपको अच्चे से समझ में आ जाए और आप इस वीडियो को रिवाइन करके एक से दो बार देख सकें हमारा चर्चा होगा यदि हम इस वीडियो को complete करेंगे Newton's first law, second law और third law के बारे में तो हम एक test series बनाएंगे test series बनाने के बाद आपको उस test series को solve कराएंगे तो आपको उसमें पता चलेगा कि आपने उस test series में कुल कितने questions solve किये हैं आप बताएंगे कि आपने कितने questions solve किये हैं तो comment सितन में आप लुग जरूर बताईएगा और हाँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा सेर कर दें और यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं